उत्तर प्रदेश की राजनीति है तो यहाँ जो है जातिवाद पे राजनीति कैसे ना होगी? और इसी सिलसिले में हमने देखा है, पिछले दो तीन दिनों में जो है जातिवाद हावी हो चुकी है। और विपक्ष के नेता हो, चाहे वो समाजवादी पार्टी के हों, चाहे बहुजन समाजवादी पार्टी के हों, उन्होंने ये बयान देना शुरू कर दिया है कि जो भाजपा जो है वो पिछड़े अति पिछड़ों की अनदेखी करती है।
नहीं, ऐसी बड़ी गलत बात है। विपक्ष के पास कुछ और मुद्दा रह नहीं गया है। उन्होंने इतने दिनों रह करके पच्चीसों साल पूर्व से लेकर के जो भी राज्य उन्होंने किया, पूरे खाही पूरे देश में जंगल राज बनाया था। आज हम हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने 2014 से लेकर आज तक जब शहर में निकलते हैं तो भी लगता है कि हाँ ये वाराणसी कैसा हो गया, चाहे अदर जो भी शहर है, पूर्व से बहुत ही अच्छा है। और जातिगत राजनीति तो भारतीय जनता पार्टी का है ही नहीं है, वो सबका साथ सबका विकास कर रहे हैं और होते होते आया है। जातिगत कोई राजनीति नहीं है उत्तर प्रदेश में।
अभी अभी जो भाजपा के एक बड़े नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने भाजपा के कैबिनेट, भाजपा के जो है योगी कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया और उनका कहना ये है, जहाँ भी मैं जाता हूँ सरकारें उसी की बनती है और इस बार मैं भाजपा को उत्तर प्रदेश से ख़त्म कर दूंगा।
नहीं, देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य हमारे रहे नहीं, हमारे विचारधारा के वो व्यक्ति रहे नहीं, किन्हीं कारणों से उनको मान सम्मान दिया गया था, लेकिन उसके पात्र वो हैं नहीं। ये उनकी भूल है कि वो जहाँ जाते हैं उनकी पार्टी आ, या उनका मुख्यमंत्री बने, ऐसी कोई बात नहीं है। आ, ये बेचाराहीन इनको कहा कहा जा सकता है, क्योंकि इनके अंदर वो संस्कार नहीं है कि जिसके साथ हैं, जिसने जिसने हमें सम्मान दिया है, उसके उनके रीति नीतियों को लेकर के उस पार्टी के साथ, उस व्यक्ति के साथ रहे। इनके साथ ऐसा विचारधारा नहीं है। आज हमारे साथ है, कल उनके साथ रहेंगे और कुछ दिन में वो किसी के साथ नहीं रहेंगे। उनका कहीं जनाधार नहीं रहेगा, कोई ज़मीन नहीं रहेगा जहाँ से वो बोल सके कि मैं अपना वो परिचय नहीं दे सकते हैं, इस लायक वो नहीं रह सकते हैं।
लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य ये कहते हैं, पिछली बार 2017 के विधानसभा चुनाव में स्वामी प्रसाद मौर्य और केशव प्रसाद मौर्य के नाम पर ही जो है ओबीसी का वोट जो है भाजपा को मिला था और भाजपा ने ये तक आश्वासन दिया था कि सीएम हम आप ही को बनाएंगे और बाद में हमें दरकिनार, बाद में हमें जो है दरकिनार कर दिया गया।
नहीं, इस तरह की बात तो नहीं है और सही बात है कि केशव प्रसाद मौर्य जी हमारे उप मुख्यमंत्री हैं और स्वामी प्रसाद मौर्य जी के जाने और आने से कोई प्रभाव भारतीय जनता पार्टी के ऊपर नहीं पड़ेगा।
स्वामी प्रसाद मौर्य को वोटों के लिहाज से देखें तो तकरीबन 100 सीटों पर प्रभाव है और पूरे उत्तर प्रदेश की बात करें तो 5% वोट जो है मौर्य, और न सिर्फ मौर्य बल्कि शाक्य और कुशवाहा के भी नेता जो है स्वामी प्रसाद मौर्य माने जाते हैं। तो क्या लगता है आने वाले दिनों में भाजपा को इसका नुकसान उठाना पड़ेगा?
नहीं नहीं, भाजपा इसका नुकसान नहीं उठाएगी। ऐसा नहीं कि स्वामी प्रसाद मौर्य ही एक अपने जातिगत के पूरे विशेष माने जाएंगे। उनके साथ ऐसे बहुत लोग हैं जो पार्टी से जुड़े हुए हैं, पार्टी के विचारधारा से जुड़े हुए हैं। और निश्चित रूप से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने तो जितने ऐसे जो परिवार रहे हैं, चाहे वो लग रहा है कि नहीं पिछड़ी जाति के हम ही हैं और हमारे वजह से ही हमारे वोटर हमारे साथ रहेंगे, तो ये गलत बात है।
अच्छा, सुभाषपा के जो मुखिया हैं om prakash rajbhar जी, उनका कहना है कि अभी तो सिर्फ ये झांकी है, पूरी फिल्म जो है अभी बाकी है। उनका कहना है कि अभी जो है जो लिस्ट है मंत्री की इस्तीफों की बहुत लंबी है, अभी तो आप देखते रह जाइए 20 जनवरी तक कितने इस्तीफे होंगे।
देखिए, जो गरजते हों बरसते नहीं हैं। ये जब एक कहावत है ना कि खिसियानी बिल्ली खम्मा नोचे, तो इन लोगों का अंदर बाहर हुए हैं, ये जान रहे हैं कि हमारे अस्तित्व का जीर्ण शीर्ण होने जा रहा है, इसलिए कुछ भी बोल सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन हमारा जो संगठन है वो मजबूत है और मजबूत रहेगा।
अखिलेश यादव जो कहते हैं अब जो नौजवान है वो जो है अब मन बदल चुका है एक नई सरकार लाने।
ऐसी कोई बात नहीं है। आप अखिलेश यादव को पहले भी देखे हुए हैं, इतनी बार मुख्यमंत्री उनके पिताजी बने, दो बार बने और ये बने, और विकास नाम कुछ है ही नहीं इनके अंदर। केवल जो है हज हाउस बनवाए हैं, कब्रिस्तान की बाउंड्री वाल करवाए हैं, इसके अलावा कोई काम उनको नहीं है। केवल जो है मुस्लिम तुष्टिकरण किए हैं। और बनारस का हाल तो इतना बुरा कर दिए थे वो, कभी यहाँ आते नहीं थे, झांकते नहीं थे, ये कंडीशन थी। आज 2014 के बाद देख लीजिए, माननीय प्रधानमंत्री जी यहाँ से जीते, आज बनारस एकदम चमचमा रहा है, रोड बन रहा है, लाइटें अच्छी हो गई यहाँ की, गलियाँ अच्छी हो गई, यहाँ पर स्वच्छता अभियान चल रहा है, कहीं गंदगी नहीं है, घाट बन गया, यहाँ पर टूरिज्म बढ़ गया, बहुत कुछ बढ़ गया। अखिलेश राज में कभी ऐसा कुछ नहीं हुआ।
लेकिन अखिलेश यादव तो कहते हैं धर्म और जाति की बात तो भाजपा करती है।
सबसे पहले तो उनके पिताजी करते थे, वो यहाँ से स्टार्ट किए। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे में कार सेवकों पर गोली चलवाई, तो सबसे बड़ी मुस्लिम तुष्टिकरण किए। एक वर्ग खुश करने के लिए कार सेवकों पर निहत्थों पर गोली चलवाया, जबकि उनका कोई मकसद नहीं था वहाँ करना कुछ भी। ये गोली चलवा के मरवाएं और वहाँ पर मुस्लिम तुष्टिकरण करते रहे हैं। तो पूरा देश जानता है कि यहाँ की कौन कैसा राजनीति करता है।
स्वामी प्रसाद मौर्य ने योगी कैबिनेट से इस्तीफा दिया है। उनका कहना यह है कि मेरे इस्तीफे की वजह यही थी कि दलित, पिछड़ों, गरीबों का अनदेखी किया जा रहा था।
ऐसा कुछ भी नहीं है। आप देख लीजिए, आप दलित से स्टार्ट करिए, सबसे नीचे वाले वर्ग से। आज माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा उज्ज्वला योजना चालू हुआ, जो गैस वितरण हुआ मुफ्त, वो सबसे पहले सबसे ज़्यादा दलितों को दिया गया। आवास योजना हुआ, वो दलितों को दिया गया। इसी मायावती सरकार थी, अखिलेश यादव सरकार थी, कभी इनका हालत इतना बुरा था कि घर में खाने के लिए मरते थे लोग, रोज़ पैसा नहीं था घर बनवाए, मकान चूते थे। आज माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा पक्के मकान बनाए गए हैं इनके, और उसमें रहने की व्यवस्था हो गई है। आज सरकार हर महीने दो बार फ्री में राशन बांट रही है इनको, और राशन मिल रहा है इनको। रहा पिछड़ों की बात, आज आप देख लीजिए उत्तर प्रदेश सरकार में लगभग साठ सत्तर विधायक ऐसे हैं जो ओबीसी वर्ग से आते हैं। जब साठ सत्तर विधायक ओबीसी वर्ग से आते हैं, आप सोचिए तो फिर उनका तो लिया ही गया ना, तभी ना टिकट दिया गया, तभी ना हुआ। तो अब उनको नहीं लिया गया होता, सामान्य को लिया गया होता तो कहाँ बात करते हैं।
लेकिन कहीं ना कहीं ओबीसी वर्ग आपसे नाराज़ तो है, क्योंकि अगर इस्तीफे की बात करें, चाहे वो मंत्री हो चाहे विधायक हो, अभी तक जितने भी इस्तीफे हुए हैं सारे इस्तीफे जो हैं ओबीसी समुदाय से ही हैं।
देखिए, जिसको खाने कमाने को नहीं मिला तो बोलेगा ही। भाजपा स्वच्छ और साफ छवि वाले को मंत्री बनाई और अब उनके मन में कहीं ना कहीं लगा कि हम कमा नहीं पा रहे हैं, इतना पैसा खर्च करके आए हैं। तो जो इस टाइप के लोग थे जो उनको लगा कि नहीं हमारे यहाँ दाल नहीं गल रहा है माननीय योगी जी के शासन में, तो वो उनसे नाराज़ रहे होंगे कि हम खा कमा नहीं पा रहे हैं। तो उनको लगा होगा अखिलेश भैया के शासन में भैया पैसा कमाना खूब आता है, खूब करवाते हैं ऐसे ऐसे, उनके कोई हिसाब किताब तो होता नहीं है, पैसा खूब लेन देन होती है। लेकिन यहाँ तो एकदम ईमानदारी वाला काम करना है। जब ईमानदारी नहीं रहेगी तो आपका जो है बायकॉट तो होना पक्का है। तो उनको लगा कि हमारा इस चुनाव में टिकट नहीं मिलने वाला है या हमें सीट नहीं मिल सकता है, तो पहले ही अपना नैया लेके किनारे भाग गए। जिसको उम्मीद होगा कि हमें टिकट मिलेगा, हमें इस पार्टी में रहना है, वो छोड़ के जाएगा क्या? अगर आपको मालूम चले ये घर हमारा रहेगा तो आप छोड़ के जाएंगे क्या? आपको लगेगा हाँ इससे हमें निकाला जाएगा कल, आप उस गलत काम कर रहेंगे तभी ना आप भाग के जाएंगे। जब सही रहेंगे क्यों भाग के जाएंगे? चोर वही होता है जिसको चोरी का डर होता है। यहाँ तो सब ईमानदार हैं, चोरी की बात ही नहीं है।
जो स्वामी प्रसाद मौर्य का इस्तीफा हुआ, चाहे दारा सिंह का इस्तीफा हुआ, चाहे धर्म सिंह सैनी का इस्तीफा हुआ, ये लोगों के पीछे इस्तीफे का कारण ये है क्योंकि ये अपने परिवार का जो है टिकट चाहते थे।
बिल्कुल, इनकी बेटी को देखिए, संघमित्रा मौर्य जी हैं, धर्मेंद्र यादव को हरा करके सांसद बनी, तो कैसे बनी? मोदी जी की वजह से बनी है। संघमित्रा मौर्य को कोई जानता नहीं था। मोदी जी के हवा चली, मोदी जी के विकास के नाम पे, मोदी जी के नाम पे इनको मिला है। आज क्यों नहीं इनके पिताजी सांसद बन गए होते हैं, आज भागे हैं सपा में। सिर्फ ये मोदी जी के बल पे इनको मिला और अपने बेटे के लिए इन्होंने ऊंचाहार से सीट मांगा, ऊंचाहार से इनको सीट दिया गया, वहाँ मामूली वोटों से हार गए। इनकी कमी थी हारना वहाँ पर, ये अच्छे से लगे होते, जनता के बीच गए होते, काम किए होते तो क्यों हारते? और ये जहाँ से पाए पडरौना विधानसभा से इनको सीट मिला, पडरौना से बीजेपी की अच्छी मजबूती थी और वहाँ से इन्होंने जीता, मंत्री पद इनको मिला, इनको नाम सम्मान सब कुछ मिला। अभी फिर से चाह रहे थे हमको सीट मिले पडरौना और ऊंचाहार सीट से फिर इनको बेटे को दिया जा रहा था, लेकिन उनको लगा कि वहाँ से फिर मेरा बेटा हार जाएगा, तो इसलिए वो भाग के उधर चले गए। लेकिन बहुत सोच लीजिए कि इसमें राजनीति केवल कर रहे हैं लोग कि हमारा बेटा जीत जाए और हारे ना, इसलिए इधर से उधर बदली बदला कर रहे हैं। बेटी क्यों नहीं इस्तीफा दे देती है? बेटी भी तो सांसद हैं, अभी तो उनका कार्यकाल बचा हुआ है ना। अगर जैसे पिताजी चले गए वैसे बेटी भी चली जाए, जा सकती है।
अच्छा, स्वामी प्रसाद मौर्य कह रहे हैं कि भाजपा को जो है मैं उत्तर प्रदेश की राजनीति से खत्म कर दूंगा।
अभी वो सोचते रहें, जिस पार्टी से आए थे, जनता दल से पहले आए थे वो, जब शुरू शुरू में, हाँ नहीं, सबसे पहले वहाँ जनता दल से आए थे, उसके बाद 20 साल तक वो उन्नीस सौ छियानवे से 2016 तक जो है ये रहे हैं बसपा में।
बहुजन समाजवादी पार्टी। अच्छा,
जब वैसी कहावत है ना, ऐसा कोई सगा नहीं जिसको हमने ठगा नहीं, तो स्वामी प्रसाद मौर्य वही हैं। जब जहाँ जाते हैं बस लालीपॉप खाते हैं, पाँच साल मज़ा लिए, जब कार्य करने का मौसा मौका आया तो सीधे से दबक लिए वो।
लेकिन ये तो कहते हैं कि जहाँ मैं जाता हूँ सरकारें उसी की बनती है, चाहे अखिलेश चाहे वो हम बीजेपी की बात करें 2017 में देखा जब वो बहुजन समाजवादी पार्टी छोड़ के आए, भाजपा ने चुनाव जीता और अब उनका कहना है मैं अखिलेश के साथ हूँ तो अखिलेश की सरकार बनेगी।
उनको ज्योतिषाचार बन जाना चाहिए, हमारा कहना ये है। उनको एक ज्योतिषाचार यहाँ के आके संकट मोचन पे खोलना चाहिए, बहुत अच्छा पॉपुलेशन साथ चलेगा, क्योंकि वो ज्योतिषाचार बन गए हैं। ऐसा कुछ नहीं है हमारे यहाँ की जहाँ वो जाएंगे उनकी सरकार बनेगी। अपनी योगी सरकार 300 प्लस आ रही है, आप इस बात को नोट कर लीजिएगा आज।
क्या लगता है स्वामी प्रसाद मौर्य के जाने से भाजपा को कितना नुकसान होगा?
भाई साहब देखिए, सबसे बड़ी बात है, स्वामी प्रसाद मौर्य जो आए थे बहुजन समाज पार्टी छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में, वो एक स्वार्थ की राजनीति करते हैं। देखिए, वो लेबर मिनिस्टर थे, समझ रहे हैं। यूपी में जो पहले सपा की सरकार थी, वो बोले कि बेरोजगारी दर इन्होंने का वो कर दिया, बढ़ा दिया। तो आप जब बहुजन समाज पार्टी में थे, आपकी सरकार थी, आपने क्या किया सरकार में? आखिर वो दिन क्यों आए? फिर सपा में ये आज गए हैं। अगर वे बोल रहे हैं स्वामी प्रसाद मौर्य कि इन्होंने दलित और पिछड़े, वंचित, बेरोजगार, शोषित नौजवानों के लिए कुछ नहीं किया। आप लेबर मिनिस्टर थे, बताइए, श्रम मंत्रालय उनको मिली थी, कितनी अच्छी काम करने का प्लेटफॉर्म मिला था। अगर आपको काम करना नहीं आता तो आपको भगवान भोलेनाथ भी आ जाए, चाहे शंकर आ जाए, कोई आ जाए, आप काम नहीं कर सकते। अगर आपको काम करने नहीं आया तो उसमें हम आप क्या कर सकते हैं? उनको लगा कि मेरी अब दाल नहीं गल रही है, इसीलिए आज भी देखिए उनके इस्तीफा दिया, उनके ट्विटर हैंडल ऑफिशियल अकाउंट में लेबर मिनिस्टर का टैग लगा हुआ है।
लेकिन अखिलेश यादव तो कहते हैं काम तो मैंने किया ही था, सारी योजनाएं मेरी ही थी, शिलान्यास मैंने किया था, बाबा जी ने बस फीता के काट दी।
ये बताइए भाई साहब, अगर आपने शिला वे किया, शिलान्यास किया और घर का वे नहीं कराया, इनॉग्रेशन नहीं कराया, काम नहीं किए, तो आखिर में जो घर का अंतिम पायदान का व्यक्ति होता है उसे ही करना पड़ता है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी समाज के अंतिम व्यक्ति, अंतिम पायदान तक पहुंचने की प्रयास करती है। उनका यही लक्ष्य है माननीय प्रधानमंत्री का कि हर निचले स्तर और दलित स्तर को मतलब कि पकड़े और सबका साथ सबका विकास का कार्य करे।
लेकिन विपक्ष तो आरोप लगा रहा है इस चुनाव में कि जो है भाजपा जो है हमेशा से पिछड़े, अति पिछड़ों, गरीबों, मजदूरों का शोषण करता है।
उनका जो कहना है, उनके पास कोई शब्द नहीं है, कोई कार्य नहीं किए। आप देखिए, कोविड काल में ही भारतीय जनता पार्टी एक राजनीतिक पार्टी नहीं है, ये एक सामाजिक सोशल वर्कर पार्टी है। उनके पास कोई अस्तित्व नहीं है, कहने के लिए कोई शब्द नहीं है। भाई उनका तो काम है कहना, हमारा काम है कार्य को करके ज़मीनी स्तर तक दिखाना।
अखिलेश यादव का नारा है इस बार 400 पार।
अखिलेश यादव का नारा है इस बार 400 पार, तो अखिलेश यादव अभी 2032 तक इंतज़ार करें, दिन में जागते हुए सपने देखे। जैसे उन्होंने कहा ना कि मेरे सपने में श्री कृष्ण जी आए थे, तो वे सपना ही देखते रह जाएंगे दिन में। ऐसा आपने कभी सुना है? कि आपने तो बहुत जगह देखा होगा, सुना होगा, जो मंदिर के पुजारी रहते हैं, पीठाधीश्वर रहते हैं, उनको बल्कि सपना नहीं आता है रोज़। ये तो वही हो गया झुंझुना वाला, तो झुंझुना बजाएं, उनका यही नारा है।
ले, लेकिन वो तो कहते हैं सपने में श्री कृष्ण आए थे और वो कहते हैं अगली बार सरकारी तुम्हारी बनी।
अगर सपने में श्री कृष्ण आए थे तो अभी तो अयोध्या और काशी आप संपूर्ण हो चुका है, अब मथुरा बाकी है, ठीक है। तो अगर ये कभी उन्होंने बोला है, उनकी सरकार थी तो कार सेवकों पे गोली चलवाई, और ये बोलते हैं, ये लोग बोलते थे कि हम हिंदू हैं, हिंदू हैं। कभी इन्होंने हिंद, आप क्या चाहते हैं कि सैफई महोत्सव हो? आप चाहते हैं सैफई महोत्सव हो कि अयोध्या में दीप जगमगाए, दीपों की दीपावली हो? आप क्या चाहते हैं बताइए। हमारे सरकारी खर्च से अगर वहाँ पे नाच हो, बार चले, यही हमारा कल्चर है। आप देख सकते हैं अयोध्या में, अयोध्या कोई जानता नहीं था, वर्ल्ड लेवल पे अयोध्या का वह हो चुका है।
अच्छा, ये op rajbhar जो हैं उनके दावे में कितनी सच्चाई नज़र आती है आपको?
op rajbhar देखिए, उनका कोई अस्तित्व नहीं, उनका काम क्या है, साइकेट्रिक है। उन्हें तो पहले मानसिक अच्छा इलाज कराना चाहिए, ठीक है। उनकी बीपी हाई हो जाती है, रह रह के लो हो जाती है, तो इधर से उधर जाते हैं, उनका कोई अस्तित्व ही नहीं है, ठीक है।
लेकिन वो दावा कर रहे हैं कि आने वाले 20 जनवरी तक करीब 18 जो है कैबिनेट मिनिस्टर है जो है योगी सरकार से इस्तीफा देंगे।
वो तो अच्छी बात है कि जो भारतीय जनता पार्टी में काम नहीं कर रहे हैं, काम नहीं करने वाले हैं, उनके पार्टी में चले जाए, हमारी जो पार्टी की छवि है और अच्छी हो जाएगी, हम लोग संपन्न हो जाएंगे। आने वाले समय में संघ का 100 वर्ष पूरा हो रहा है, तो संघ, हमारे डॉक्टर साहब ने कहा था कि संघ की आयु कितनी वर्ष है, संघ की आयु 100 वर्ष रहेगी। तो आने वाले समय में सब वही हो जाएंगे, तो उनकी आवश्यकता ही नहीं रहेगी, ऑटोमेटिक वो चले जाएंगे।
अच्छा, ये इस्तीफे की वजह कहीं yogi adityanath से नाराज़गी तो नहीं है यहाँ के लोगों की?
इसमें आदित्यनाथ की कोई कमी नहीं है, वो तो बाबा हैं, मुख्यमंत्री हैं। आप देखे हैं जब अतीक अहमद की भूमि अधिग्रहण हुई, जो सपा सरकार में मतलब कि माफिया जाने जाते थे, उन्होंने उस ज़मीन को अपने कब्जे में लेके उसमें भूमि पूजन करवाया गरीबों के आवास के लिए। उनके पास पैसे तक नहीं थे जो भूमि पूजन के दक्षिणा के लिए, जो ब्राह्मण बोलते हैं कि दक्षिणा करिए, द्रव्य दीजिए, तो वे एक महिला ने उठ के अपना, अपने जेब से उनको पैसा दिया। वे क्या उन मतलब नाराज मतलब उनसे होंगे?
लेकिन अखिलेश यादव इस पे भी तो कहते हैं कि बाबा जो है एक खास समुदाय पे बुलडोजर चलवाते हैं।
क्यों नहीं चलाएंगे? खास समुदाय तो है ही है। गुंडा मवालिया जंगल राज जो करेगा, यूपी में रहना है तो सबका साथ सबका विकास और दंगाई चले जाए।
तो फिर सब, सबका साथ सबका विकास कैसे हुआ जब किसी खास समुदाय पे आप कार्रवाई करेंगे तो फिर ये नारा तो गलत है।
क्यों गलत है भाई साहब? अगर आप ही देख लीजिए, एक घर में पांच सदस्य हैं और एक सदस्य रोज लड़ाई झगड़ा करेगा तो चार लोग की नींद हराम होगी ना। सबको शांति चाहिए, विकास चाहिए, रोजगार चाहिए, स्वास्थ्य सुविधाएं चाहिए, सरकारी की हर मतलब योजनाओं का लाभ चाहिए। तो उसके वजह से सब कोई परेशान हो गया। तो चार लोग परेशान रहें वो अच्छी है कि एक लोग परेशान को हटा दिया जाए वो अच्छा रहे। आप खुद साइकोलॉजिस्ट तरीके से सोचिए बात को।